Hi everyone, welcome back. तो यहाँ पर हम कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी पर एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। दोनों में से आपको बताना है कौन सा कार्बेनाइन स्टेबल है ज़्यादा, ठीक है। तो देखो ये कार्बेनाइन है और यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे तो सी एच थ्री ग्रुप्स दोनों में हैं, ठीक है। तो कौन सा इफेक्ट देते हैं सी एच थ्री ग्रुप? जो एल्काइल ग्रुप्स होते हैं वो प्लस आई इफेक्ट देते हैं, मतलब वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स होते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का वो डोनेशन इस तरह से करते हैं, ठीक है, प्लस आई इफेक्ट। अब कार्बेनाइन की जब स्टेबिलिटी की बात होती है तो मैंने आपको समझाया है कैसे करना है। जो कार्बेनाइन है उसकी स्टेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। अगर माइनस आई इफेक्ट वाले ग्रुप लग जाते हैं तो स्टेबिलिटी इंक्रीज होती है। ऐसा क्यों होता है? देखो चार्जेस के केस में एक ही बात होती है, अगर किसी तरह से चार्ज डिस्पर्स हो रहा है, चार्ज कम हो रहा है, तो उससे पूरी की पूरी जो स्पीशी होती है वो स्टेबलाइज हो जाती है, ठीक है। अगर चार्ज इंटेंसिफाई हो रहा है, चार्ज बढ़ रहा है, तो आपकी स्पीशी जो है इंटरमीडिएट है वो अनस्टेबल बन जाता है। अगर यहाँ पर कुछ माइनस आई इफेक्ट वाले ग्रुप लगते तो क्या करते, वो इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ से अपनी तरफ खींचते और इस चार्ज का, नेगेटिव चार्ज का क्या हो जाता है, डिस्पर्जन हो जाता, कम हो जाता, तो स्टेबिलिटी होती। लेकिन यहाँ पर तो प्लस आई वाले हैं, तो अगर ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है माइनस आई इफेक्ट वाले ग्रुप्स के, तो जो कार्बोकेटाइन की ये स्टेबिलिटी की बात हो रही है, ठीक है, स्टेबिलिटी की बात हो रही है, तो कार्बेनाइन की जो स्टेबिलिटी है that is inversely proportional to groups with plus I effect. तो ये वाली चीज़ यहाँ पर हम यूज़ करने वाले हैं because दोनों ही जो ग्रुप्स है वो क्या है, प्लस आई इफेक्ट देते हैं। अब यहाँ पर देखो दोनों सी एच थ्री है, तो यहाँ पर कैसे कंपेयर करोगे? एक और मैंने शॉर्ट ट्रिक आपको बताई है, डी डी एन एस, ठीक है। डी एन एस मतलब डिस्टेंस, नंबर एंड स्ट्रेंथ। सबसे पहले आप डिस्टेंस देखोगे because जो इंडक्टिव इफेक्ट है वो क्या है, डिस्टेंस डिपेंडेंट है। जितना क्लोज कोई ग्रुप होगा उतना ज़्यादा उसका इफेक्ट होगा, इंडक्टिव इफेक्ट उसका ज़्यादा होगा। फिर आप नंबर पे जाते हो, लास्टली आप स्ट्रेंथ को कंपेयर करते हो। यहाँ पर अगर आप गौर से देखोगे कार्बेनाइन का जो कार्बन है वो ये है, इससे फर्स्ट सेकेंड सेकेंड पोजीशन पे लगा है सी एच थ्री, ठीक है। और यहाँ पर देखोगे तो बिल्कुल नेक्स्ट कार्बन पे ही सी एच थ्री है, that means यहाँ पर सी एच थ्री नियर है और यहाँ पर फार है। तो यहाँ पर प्लस आई इफेक्ट दोनों में है, यहाँ पर भी प्लस आई इफेक्ट है, ठीक है, लेकिन प्लस आई इफेक्ट इसमें ज़्यादा है, इसमें प्लस आई इफेक्ट मोर है और इसमें plus I effect comparatively less है। दोनों का आपस में देख रहे हैं क्योंकि ये क्या है, ये डिस्टेंस फार है, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है यहाँ पर फार है और यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो क्लोज है, ठीक है, क्लोज है, क्लोज टू अनाइन, ठीक है, कार्बेनाइन के क्लोज है। अब यहाँ पर ये वाला रिलेशन यूज करेंगे because यहाँ पर दोनों प्लस आई इफेक्ट शो कर रहे हैं। तो आप देखो अगर कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी ज़्यादा कब होगी, कार्बेनाइन कौन सा कार्बेनाइन स्टेबल होगा, जिसकी, जिसके पास ऐसा ग्रुप होगा जिसका प्लस आई इफेक्ट कम हो, जहाँ पर प्लस आई इफेक्ट आपको कम नज़र आ रहा है। दोनों में से प्लस आई इफेक्ट कम कहाँ है, जहाँ पर ये ज़्यादा फार अवे फ्रॉम एनाइन है, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस आई इफेक्ट लेस है, लेस है तो कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी ज़्यादा है, तो ये हो जाएगा मोर स्टेबल। तो ये है मोर स्टेबल। सेकंड वाला जो है, सेकंड वाला कार्बेनाइन आपका ज़्यादा स्टेबल होगा एज कंपेयर टू फर्स्ट। तो इसकी जो स्टेबिलिटी है वो कैसी हो जाएगी, जो सेकंड है, सेकंड ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा फर्स्ट से, ठीक है। रीज़न ऐसे ही आपको देने हैं क्योंकि ये क्या है, यहाँ पर जो प्लस आई इफेक्ट है वो लेस है और जिसकी वजह से प्लस आई इफेक्ट लेस है तो अनाइन की स्टेबिलिटी ज़्यादा हो जाती है।